ओम शांति। आज 9 July 2024 का बाबा का महावाक्य सुनेंगे। बहुत बहुत प्यार से देही अभिमानी स्थिति में स्थित होकर के आज का ईश्वरीय महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा से कहते हैं, बहुत सुंदर बाबा हम सभी बच्चों को शिक्षा देंगे। बाबा से कहते मीठे बच्चे, सच्चे बाप के साथ अंदर बाहर सच्चा बनो। ये सबसे बड़ा दैवी गुण है, सच्चाई का गुण, सफाई का गुण, तभी हम देवता बन सकेंगे। बाबा बोल रहे हैं, तुम ब्राह्मण ही फरिश्ता सो देवता बनते हो। जब हम अंदर बाहर साफ रहते, सच्चाई और सफाई का गुण धारण करते हैं, बाबा कहते तभी तुम देवी देवता बन सकते हो। तुम ब्राह्मण बच्चे ही फरिश्ता सो देवता बनते हो। आज का प्रश्न है, इस ज्ञान को सुनने व धारण करने का अधिकारी कौन हो सकता है? इस ज्ञान को सुनने का अधिकारी और धारण करने का अधिकारी कौन हो सकता है? बहुत सहज उत्तर हो सकता है। मनन चिंतन करेंगे तो बहुत सारा आंसर आएगा। बाबा कह रहे हैं, इस ज्ञान को सुनने व धारण करने का अधिकारी वही हो सकता है जिसने ऑल राउंड पार्ट बजाया है, अर्थात चारों युगों में जिसने पार्ट बजाया है वही आत्मा इस ज्ञान को सुनने का अधिकारी है। जिसने सबसे जास्ती भक्ति की है वही ज्ञान को धारण करने में बहुत तीखे जाएंगे। जिसने भक्ति नहीं की है वो इस ज्ञान को नहीं सुनेंगे। जो भगवान को पाने के लिए बहुत भक्ति किए हैं वही आत्मा इस ज्ञान को बहुत अच्छी रीति सुनेंगे, समझेंगे, धारणा करेंगे। ये बड़ा डीप कहेंगे, कर्मों का गहन गति है कि जो आत्मा बहुत भक्ति की वही आत्मा ज्ञान भी बहुत सुनेंगे, बहुत धारणा करेंगे। अगर थोड़ी की है भक्ति तो थोड़ा सुनेंगे, थोड़ा धारणा करेंगे। उच्च पद की बाबा कह रहे उच्च पद भी वही पाएंगे। तुम बच्चों से कोई पूछते हैं तुम शास्त्रों को मानते हो, <clears throat> तो बोलो जितना हमने शास्त्र पढ़े हैं, भक्ति की है, उतना दुनिया में कोई नहीं किया है। हमें अब भक्ति का फल मिला है, इसलिए अब हम भक-, भक्ति करने की दरकार नहीं। क्या बताना है कि हमने जितना भक्ति किया उतना और किसी ने भी नहीं किया है। जितना अभी हमने भक्ति किया है उसी का फल हमें अभी मिला है, इसलिए अब हमें भक्ति करने की दरकार नहीं है। समय अब भक्ति का समाप्त हो चुका है। फिर भी बाबा कहते कई आत्माएं जो होती भक्ति करना चाहती हैं, उनको मन लगता है या करती, तो उसको यहाँ पर मना नहीं है। जो भी मंदिर जाती हैं, जहाँ पर भी भक्ति करती हैं, कर सकते हैं, मना नहीं है किसी को। लेकिन बाबा कहते हैं कि अब वो भक्ति करने का समय अभी नहीं है। भक्ति तब होता है जब भगवान नहीं आते, वो द्वापर युग में होता है। लेकिन अभी भक्ति करने का समय नहीं, अभी भक्ति का फल लेने का समय है। धारणा के लिए मुख्य सार। पहला, रचयिता रचना के राज को यथार्थ समझकर आस्तिक बनना है। रचयिता कौन है? एक निराकार परमपिता परमात्मा। और रचना, रचना इस सृष्टि के आदि मध्य अंत कैसे होता है, कौन सी आत्माओं का क्या क्या पार्ट है, बाबा कह रहे हैं इन बातों को अच्छी रीति से समझना, यही है आस्तिक बनना। ड्रामा के ज्ञान में मुंझना नहीं है। बहुत सारे भाई बहनें ड्रामा के राज को नहीं समझ पाते, ज्ञान ध्यान छोड़ देते हैं। ड्रामा में कुछ ऐसा उल्टा पुल्टा सीन चलता है जो उनके अकॉर्डिंग नहीं होता है, तो ज्ञान छोड़ देते हैं। ड्रामा के रहस्यों को समझना है, कर्मों के रहस्यों को समझना है, कर्मों के कर्ज को भी समझना है अच्छी रीति से। जिन आत्माओं के साथ आपका कर्मों का कर्जा है, वहाँ पर तो आपको पाठ बजाना ही बजाना है। इसलिए बहुत खुशी खुशी से ज्ञान युक्त, बुद्धि युक्त, युक्त युक्त होकर के पाठ बजाना है। मीठे बाबा कहते हैं अपनी बुद्धि को हद से निकालकर बेहद में ले जाना है। अपनी बुद्धि को हद से निकालो और बेहद में ले जाओ, शिव बाबा कहते हैं। दूसरी मुख्य बात, सूक्ष्म तनवासी फरिश्ता बनने के लिए संपूर्ण पवित्र अवश्य बनना है। सूक्ष्म तनवासी फरिश्ता बनने के लिए क्या बनना? संपूर्ण पवित्र। आत्मा में जो किचड़ा भरा हुआ उसे याद के बल से निकालकर साफ करना। आत्मा में बहुत प्रकार की किचड़ा भरा होता है, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, घृणा, द्वेष, नफरत, इन सारी बुराइयों को, किचड़ा को निकालना। और ये निकलेगा बाबा कह रहे हैं शिव बाबा की याद के बल से। जितना याद करने का पुरुषार्थ करे उतना किचड़ा आत्मा का निकलता चला जाता है। आज का वरदान, ईश्वरीय रस का अनुभव कर एक रस स्थिति में स्थित रहने वाली श्रेष्ठ आत्मा भव। ईश्वरीय रस का अनुभव करके, लौकिक संसार का रस, भौतिक रस, संसारिक रस, उससे श्रेष्ठ है ईश्वरीय रस। उन सारे रसों का तो अनुभव कर चुके हैं ना, कितने प्रकार, थोड़ी थोड़ी देर के लिए क्षणिक रस है, लेकिन सदाकाल का दुख है, अशांति, परेशानी, समस्याएं, कष्ट।
विघ्न है, कर्म भोगनाएं हैं। लेकिन ये जो ईश्वरीय रस है, इस ईश्वरीय रस को प्राप्त करने के लिए माया रावण के हर रसों को त्याग करना पड़ता है। जो माया का रस ले रहा है वो ईश्वरीय रस नहीं ले सकता है। माया का रस क्षणिक है और सदाकाल का दुख मिलता है। ईश्वरीय रस को प्राप्त करने में थोड़ा सा मेहनत है, लेकिन ये सदाकाल का खुशी, आनंद, प्रेम, पवित्रता का अनुभूति कराता रहता है। तो अभी से हमें अपने मन और बुद्धि को बहुत कंट्रोल करके रखने की आवश्यकता है। विस्तार है, जो बच्चे ईश्वरीय रस का अनुभव कर लेते हैं उसको दुनिया के सब रस फी-, फीके लगते हैं। स्पष्ट बाबा बता दिए, दुनिया का कोई भी क्षणिक रस उसे आकर्षित नहीं कर सकता है जो परमात्म रस, ईश्वरीय रस को प्राप्त कर चुकी है। जब है ही एक रस मीठा तो एक ही तरफ सबका टेंशन जाएगा ना, एक ही तरफ अटेंशन जाएगा ना, सहज ही एक तरफ मन लग जाता, मेहनत नहीं लगती। बाप का स्नेह, बाप की मदद, बाप का साथ, बाप द्वारा सर्व प्राप्तियां। परमात्मा बाप से सच्चा स्नेह, सच्चा मदद, सच्चा साथ और सर्व संबंधियों की प्राप्ति, सर्व प्राप्तियों का स्नेह सहज एकरस स्थिति बना देता है। ऐसी एकरस स्थिति में स्थित रहने वाली आत्मा ही श्रेष्ठ आत्मा है, महान आत्मा है, पवित्र आत्मा है, तपस्वी आत्मा है, त्यागी आत्मा है, भगवान के आज्ञाकारी स्टूडेंट है, भगवान के वरदानों में पलने वाले छत्र छाया में रहने वाली आत्माएं हैं। तो यही है तपस्या, यही है त्याग। स्लोगन है, किचड़े को समा कर रत्न देना ही मास्टर सागर बनना। किचड़े हैं, किचड़े को समा कर रतन देना ही मास्टर सागर बनना है। ये बहुत विशेष स्लोगन है। कोई भी किचड़ा मनुष्य दे रहा है, या कोई भी संसार में देखे, सभी के मन में अवगुण है, बुराई है, उन सारी किचड़ों को हमें क्षमाना है, देखते हुए हमें नहीं देखना है। तो बाबा कहते यही है सबसे बड़ा देना। अच्छा, ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।